गणेश मंदिर टेकड़ी में तिल चतुर्थी 29 जनवरी को पारंपरिक श्रद्धा एवं उत्साह से मनाई जाएगी। इस दिन भगवान गणेश का दर्शन करने के लिए दो लाख से अधिक श्रद्धालुओं के उमड़ने की उम्मीद है। मंदिर प्रबंधन ने भक्तों को किसी प्रकार की असुविधा नहीं हो, इसके लिए पुख्ता इंतजाम किए हैं। मंदिर कमेटी के सचिव श्रीराम कुलकर्णी ने शनिवार को बताया कि संस्था की तरफ से पूरे मंदिर परिसर की आकर्षक रोशनाई की जा रही है। श्री के फूलों से सजावट की जाएगी। सुबह चार बजे विशेष पूजा के बाद भक्तों के लिए पट खोल दिए जाएंगे। रात 11 बजे तक श्रद्धालु भगवान का दर्शन कर सकेंगे। महिला और पुरुषों के लिए अलग अलग प्रवेश द्वार बनाए जाएंगे। सुरक्षा के लिहाज से बयालीस सीसीटीवी कैमरे लगाए जा रहे हैं। श्रद्धालुओं की मदद के लिए 150 महिला और 150 पुरुष पुलिसकर्मी की तैनाती भी की जाएगी।
इस तरह का उनके व्यवस्था का आयोजन किया है हमने। उनका दर्शन सुलभ हो इसके हिसाब से हम लोगों ने तरह तरह की योजनाएं बनाई है। जैसे चप्पल स्टैंड सुविधा दी है, उसमें दो तरफ से चप्पल स्टैंड वर्क कर रहा है। एक तरफ से आप चप्पल जूते जमा कर सकते हैं, जाते समय जाने के रास्ते पर से उसी इसमें वो आपको जाते समय वापस मिलेंगे आपका टोकन दिखा के। उसके हिसाब से करीब 2000 लोगों के चप्पल जूते हम लोग एट ए टाइम ले सकेंगे और दे सकेंगे। इस प्रकार की व्यवस्था है। पार्किंग व्यवस्था हम लोग जगह की कमी है तो राजस्थानी महिला मंडल के बाजू में जो भी खाली जगह है वहाँ हम लोग वॉलंटियर नियुक्त कर रहे हैं और उनको व्यवस्था करने को कह रहे हैं। वह भी निःशुल्क पार्किंग रहेगा।
कुलकर्णी ने किसी भी अनहोनी घटनाओं को रोकने के लिए श्रद्धालुओं से गहना, जेवर, महंगे मोबाइल नहीं लेकर आने की नसीहत दी है। उन्होंने कहा कि अपंग, बीमार एवं गर्भवती महिलाओं के लिए चार ई रिक्शा निःशुल्क व्यवस्था की गई है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।